क्लोज्ड ऑर्गन पाइप, पहले क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की बात करते हैं बेटा। अब सुनो, जो बेटा क्लोज्ड एंड होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट नोड, और जो ओपन एंड होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट एंटी नोड। ठीक है, तो यहाँ पे बेटा हमेशा क्या बनता है, क्लोज्ड एंड पे हमेशा नोड बनता है, और इस एंड पे क्या बनता है बेटा, इस एंड पे हमेशा एंटी नोड बनता है। ये याद रखना, क्लोज्ड एंड पे हमेशा डिस्प्लेसमेंट का नोड, ओपन एंड पे डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड। अब कोई प्रेशर का पूछे तो उल्टा हो जाएगा, ये भी क्लियर है अपन, है ना। क्लोज्ड एंड पे प्रेशर का एंटी नोड हो जाएगा और यहाँ पे प्रेशर का नोड हो जाएगा। यहाँ पे डेल्टा पी क्या होगा, जीरो, यहाँ डेल्टा पी मैक्सिमम। और एस की बात करें डिस्प्लेसमेंट की, तो यहाँ पे एस जीरो और यहाँ पे एस मैक्सिमम। क्लियर है, है ना। यहाँ पर बात करें तो एस कैसा होगा, मैक्सिमम, और डेल्टा पी कैसा होगा, जीरो। यहाँ पर बात करें तो एस कैसा होगा, जीरो, और डेल्टा पी कैसा होगा, maximum. Displacement node, pressure anti node, displacement anti node, pressure node. Clear है ये बात, क्लियर है। फंडामेंटल टोन या फर्स्ट हार्मोनिक। फंडामेंटल टोन क्या होगी बेटा, यहाँ पे बनेगा एंटी नोड, यहाँ बनेगा नोड। बेटा एंटी नोड में क्या होगा, ऐसा, और नोड में कैसा होगा, ऐसा। यही तो होता है ना एंटी नोड, और ये हो गया नोड। मान लेते हैं बेटा इसकी लेंथ एल है। एक एंटी नोड और नोड के बीच में कितना डिस्टेंस होता है ये आप सब बता सकते हो। नोड और एंटी नोड के बीच में कितना डिस्टेंस होता है, लैम्डा बाई फोर है ना, लेमडा बाई फोर। तो नोड और एंटी नोड के बीच में लेमडा बाई फोर। तो बेटा लेमडा बाई फोर एल के बराबर हो जाएगा, लेमडा फोर एल के बराबर हो जाएगा। बेटा फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वी बटे लेमडा, और लेमडा है four L, so F is equals to V बटे फोर एल। और ये फंडामेंटल टोन है, प्रिंसिपल टोन है, और ये फर्स्ट हार्मोनिक भी है। फंडामेंटल टोन है, प्रिंसिपल टोन है, और ये फर्स्ट हार्मोनिक भी है। फर्स्ट हार्मोनिक अपन किसकी बात करें, क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की, जो एक एंड से क्लोज्ड है, एक एंड से ओपन है। F is equals to V बटे फोर एल, इसको एफ वन भी बोल सकते हैं क्योंकि फर्स्ट हार्मोनिक बोला है, वी बटे फोर एल। चलो नेक्स्ट देखो अब कुछ होने वाला है यहाँ पे, वी बटे four L. Next first overtone, तो बेटा पहली ओवरटोन कैसे बनेगी, यहाँ पे कितना सेगमेंट है, एक सेगमेंट है, तो फर्स्ट ओवरटोन में दो सेगमेंट आ जाएँगे इस तरह के। आओ देखते हैं कैसे होगा फर्स्ट ओवरटोन, आप खुद ही बताओ कैसा होगा। यहाँ एंटी नोड बनाना है और यहाँ नोड बनाना है, इतना तो कंफर्म है। अब बेटा आपको इसके ऊपर एक टोन और डालनी है, तो एक टोन और मतलब बीच में एक नोड और आएगा, बीच में एक नोड और आएगा, और एक नोड और आया तो भैया फिर बीच में एक नोड और आएगा, ये बन गया बेटा, ऐसा कुछ बनेगा, है ना। बेटा लेमडा क्या बनेगा इस बार, लेमडा कितना हो जाएगा, एंटी नोड और ये क्या है, नोड, और ये नोड है। अच्छा अब क्या किया जाए, तो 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 नोड और नोड के बीच में डिस्टेंस लैम्डा बाई टू। अगर अपन ऐसे देखें कि यहाँ बीच में एक एंटी नोड और होगा तो ज्यादा आसान है, lambda by four, lambda by four, lambda by four, कितनी बार, तीन बार, यानी तीन लेमडा बाई फोर। बोलो ऐसी तो बनेगी ना फर्स्ट ओवरटोन, बना पा रहे हो कि नहीं फर्स्ट ओवरटोन? देखो ये फंडामेंटल थी फर्स्ट ओवरटोन में, ऐसी तो बनेगा फर्स्ट ओवरटोन। कैसे बनेगा, यहां बनाना है एंटी नोड, यहां बनाना है नोड, तो यूं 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 ये बन गया, है ना। ओके, ये लेंथ एल है। ओके, अच्छा ये एंटी नोड और ये क्या है, नोड नोड, तो इनके बीच में एक एंटी नोड और होगा ना, lambda by four, lambda by four, lambda by four, तो बेटा कितना हो गया, थ्री लेमडा बाई फोर, और थ्री लेमडा बाई फोर किसके बराबर, एल के बराबर। यहां से लेमडा कितना हो गया, फोर एल बाई थ्री हो गया। बेटा फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, वी बटे लेमडा। अब लेमडा क्या है, फोर एल बाई थ्री, जरा रखो यार, ये क्या हुआ, ये तो सेकंड हार्मोनिक नहीं है, ध्यान से देखो एफ क्या आ रहा है आपका, three V by four L. क्या ये सेकंड हार्मोनिक है, क्या ये सेकंड हार्मोनिक है, क्या लग रहा है आपको, आप बताएं, क्या ये सेकंड हार्मोनिक है, क्या आपको ये सेकंड हार्मोनिक लग रही है बेटा, क्या ये आपको लग रहा है ये सेकंड हार्मोनिक है? मुझे तो नहीं लग रहा है ये सेकंड। भाई हार्मोनिक का मतलब होता है उसका मल्टीपल हो, है ना, तो क्या ये इसका टू वाला मल्टीपल है, वी बटे फोर एल का? नहीं, ये तो थ्री वाला है। यानी दिक्कत क्या हो गई कि फर्स्ट ओवरटोन में एफ, फर्स्ट ओवरटोन में आपको सीधा क्या मिला, थ्री एफ वन, यानी कौन सा हार्मोनिक मिला बेटा आपको, थर्ड हार्मोनिक। सेकंड हार्मोनिक गायब है। क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में सेकंड हार्मोनिक गायब है, फर्स्ट के बाद सीधा थर्ड हार्मोनिक आता है। अच्छा, सेकंड ओवरटोन, सेकंड ओवरटोन बेटा अब क्या करेंगे, गोलू गोलू अंदर और बढ़ाना पड़ेगा, सेकंड ओवरटोन है ना, तो एक यहां पे नोड हो जाएगी, एक और नोड बना लेंगे। चलो ऐसे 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 ऐसे, ये हो जाएगा, है ना, समझ में आया। सेकंड ओवरटोन, पिछली बार क्या किया, बीच में एक नोड थी, इसके पहले एक भी नोड नहीं थी, एक आई, अब दो ले आएंगे, गोलू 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 गोलू, ठीक है।
ये बना लिया बेटा हम लोग ने। लेंथ कितनी होगी? एल। बेटा ये वेवलेंथ कितनी होगी? दिमाग लगाओ, एक एंटी नोड यहाँ होगा, एक एंटी नोड यहाँ है, एक एंटी नोड यहाँ। Lambda by four, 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 है ना। Lambda by four, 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 कितनी बार बेटा? पाँच बार, पाँच लेमडा बाई फोर। तो पाँच लेमडा बाई फोर किसके बराबर हो गया? एल के। लेमडा किसके बराबर? फोर एल बटे फाइव के। बेटा फ्रीक्वेंसी इस बार आपको दिख रही है कितनी आने वाली है? वी बटे लेमडा, लेमडा कितना है? फोर एल बटे फाइव। अरे तो पांचवा मल्टीपल आ गया सीधा। मतलब बेटा सेकेंड ओवरटोन किसके इक्वल है? फिफ्थ हार्मोनिक के, फिफ्थ हार्मोनिक के। फर्स्ट हार्मोनिक है yes, second harmonic no, third yes, fourth no, fifth yes. Odd harmonics मिलते हैं क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में, सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स मिलते हैं। सेकंड गायब है, फोर्थ गायब है, सिक्स्थ भी गायब होगा, इसके बाद सेवेंथ हार्मोनिक मिलेगा। ऑड हार्मोनिक्स मिलते हैं। क्लियर? थर्ड ओवरटोन है, आप कर सकते हैं, खटाक से खींचते हैं इसको। एंटी नोड, नोड, पिछली बार आपने बीच में कितने नोड बनाए थे? दो, इस बार तीन बना लो। ये two lambda by four, two lambda by four, two lambda by four, two lambda by four, यानी सॉरी लैम्डा बाई फोर, ये two times lambda by four, two times lambda, ठीक है ना, ये लैम्डा बाई टू, यानी two lambda by four, two lambda by four, two ले छह एक सात, seven lambda by four. Clear है? तो seven lambda by four L के बराबर, तो लेमडा फोर एल बटे सेवन के बराबर। फ्रीक्वेंसी सबको समझ में आ गया? फ्रीक्वेंसी क्या होगी? वी बटे लेमडा, और लेमडा क्या है? फोर एल बटे सेवन, तो फ्रीक्वेंसी कितनी आ गई है? सेवन we बटे फोर एल, यानी थर्ड हार्मोनिक से आपको क्या मिला? थर्ड सॉरी थर्ड ओवरटोन से आपको क्या मिला? हार्मोनिक नहीं, थर्ड ओवरटोन से आपको क्या मिला? सेवन एफ वन, यानी आपके पास सेवेंथ हार्मोनिक है। कहने का मतलब इवन हार्मोनिक मिसिंग है। सभी लोग समझ गए? सभी को समझ में आ गया क्या मिसिंग है? इवन हार्मोनिक मिसिंग है, है ना। अभी हमको ये समझ में आ गया even harmonics are missing, odd harmonics हैं, इवन हार्मोनिक मिसिंग है। Harmonics in closed organ pipe, अगर हार्मोनिक्स की बात करें बेटा हम लोग, तो हम लोग सबसे पहले देख रहे हैं फंडामेंटल, या फर्स्ट हार्मोनिक F1 कितना है, V बटे फोर एल। इसके बाद बेटा हम लोग को मिलता है फर्स्ट ओवरटोन, कितना आ रहा था, 3 टाइम्स ऑफ F1। इसके बाद बेटा हमें मिला सेकेंड ओवरटोन, कहां पे गए, 5 टाइम्स ऑफ F1। इसके बाद थर्ड ओवरटोन कितना हुआ, 7 टाइम्स ऑफ F1। यानी ऑड हार्मोनिक्स मिल रहे हैं, इवन हार्मोनिक मिसिंग है। अगर हम बात करें तो हमें one is to three is to five is to seven मिल रहे हैं, इवन हार्मोनिक्स मिसिंग है। ठीक है, अगर मैं एनथ ओवरटोन की बात करूं, अगर मैं एनथ, ये थर्ड हो गया, एफ एनथ ओवरटोन बताएं बच्चों, फर्स्ट में क्या है थर्ड, सेकंड में क्या है फाइव, थर्ड में क्या है सेवन, यानी टू थ्री जा सिक्स प्लस वन, टू टू जा फोर प्लस वन, टू वन जा टू प्लस वन, यानी two N plus one into F one. Clear? Two one जा two plus one, two to जा फोर प्लस वन, टू थ्री जा सिक्स प्लस वन। एनथ ओवरटोन क्या हो जाएगा, two N plus one into F one. और एफ वन याद रखेंगे कितना है, वी बटे four L. Closed organ pipe में वी बटे four L. Clear? Two N minus one, two two, two one जा टू माइनस वन, नहीं बेटा, टू टू जा फोर माइनस वन, नहीं, मैं मैच नहीं कर रहा ना बेटा ना, प्लस वन गलत हो जाएगा। ठीक है, ये बात हो गई अपनी। और सवाल कर लेते हैं। दो सौ चौ-, दो हजार चौदह क्या है, क्या है? The number of possible natural oscillations of air column in the pipe closed at one end of length 835 centimeter whose frequency lie below 1250 hertz are. क्या है? The number of possible natural oscillations, बेटा natural oscillations जो अपन पढ़ रहे हैं, possible natural oscillation, natural oscillation मतलब fundamental, first harmonic, second या जो भी है इसके अंदर, first overtone, second overtone of air column, ठीक है, air column तो हो ही गया, in the pipe closed at one end, बेटा ये क्या हो गया, closed organ pipe, in the pipe closed at one end of length 85 centimeter, length कितनी है अपने पास, 85 सेंटीमीटर है, whose frequency lie below this, velocity of sound कितना दे रखा है अपने को, 340 मीटर पर सेकेंड। तो बेटा इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, F1 कितना होगा, V बटे फोर एल हो जाएगा, 340 अपॉन चार इंटू एट्टी फाइव सेंटीमीटर है, डिवाइड बाई 100, ये कर लिया अपन ने, कितना हो जाएगा बेटा ये फाइव वन ज़ा फाइव, थर्टी फाइव सेवन थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो, सेवनटीन ज़ा सेवनटीन, टू ज़ा थर्टी फोर, जीरो, फोर वन ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, कितना हो गया हंड्रेड हर्ट्ज। तो ये मिला बेटा हंड्रेड। इसके बाद अगला क्या मिलेगा, थ्री एफ। उसके बाद है ना अपन को क्या मिलता है यहाँ पे, एफ मिलता है, फिर थ्री एफ मिलता है, फिर फाइव एफ मिलता है, फिर सेवन एफ मिलेगा, फिर नाइन एफ मिलेगा, फिर इलेवन एफ। इतने में काम हो जाएगा। ये देखो सौ हर्ट्ज, इसके बाद तीन सौ, इसके बाद पांच सौ, इसके बाद सात सौ, इसके बाद नौ सौ, इसके बाद ग्यारह सौ, इसके बाद तेरह हो जाएगा तेरह सौ, जो कि अलाउड नहीं है। ये पूछ रहा है number of possible which whose frequencies lie below one two five zero hertz, है ना, एक वन टू फाइव जीरो hertz के नीचे। तो ये तो यार यही हो गई, सौ, तीन सौ, कितनी, एक दो तीन चार पांच छह। C is the correct option. बोलो आगे सभी को। नेक्स्ट दो हज़ार सत्रह, the two nearest harmonics of a tube closed at one end and open at other end. देखो क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की बात हो रही है। Of a tube closed at one end and open at other end are 220 hertz and 260 hertz. What is the fundamental frequency of the system? अच्छा क्या बोला है, जो दो नियरेस्ट हार्मोनिक हैं, टू नियरेस्ट हार्मोनिक्स, वो क्या है बेटा, 220 हर्ट्ज और क्या है 260 हर्ट्ज। बेटा एक बात बताओ, एक बात बताओ, ठीक है, दो नियरेस्ट हार्मोनिक है बेटा, अगर ये एनथ हार्मोनिक है तो इसके बाद क्या n plus one harmonic exist करेगा? नहीं करेगा, एन प्लस टू करेगा। फर्स्ट के बाद थर्ड है, थर्ड के बाद फिफ्थ है, फिफ्थ के बाद सेवेंथ है, सेवेंथ के बाद नाइन्थ है, नाइन्थ के बाद इलेवेंथ है। अगर मैं इसको एनथ हार्मोनिक मान लूं तो क्या ये n plus one harmonic होगा? ये क्या होगा बोलो? इतना दिमाग हर किसी का चल रहा है। अगर मैं 220 हर्ट्ज को एनथ हार्मोनिक मानूं तो 260 क्या n plus one एथ होगा? फर्स्ट के बाद सेकंड आ रहा है क्या? फर्स्ट के बाद थर्ड, थर्ड के बाद फिफ्थ, फिफ्थ के बाद सेवेंथ, सेवेंथ के बाद नाइन्थ, प्लस टू करके आ रहा है, क्योंकि किसकी बात की है? क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की बात की है, राइट राइट। तो अगर इसको मैं एनथ हार्मोनिक माना तो N F one is equals to दो सौ बीस हर्ट्ज। अगर ये एनथ हार्मोनिक है तो एन एफ वन, और ये n plus two th harmonic है तो n plus two into F one is equals to दो सौ साठ। आपने को क्या चाहिए बेटा? एन की वैल्यू चाहिए। What is the fundamental frequency of the system? Fundamental मैंने एफ वन मान ली। N F one, N harmonic, N F one दो सौ बीस और एन, ये भाई क्या बोला नियरेस्ट है, तो इसके बाद नियरेस्ट क्या होगा? N plus two eighth harmonic होगा। N plus two eighth harmonic की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? N plus two times of F one, है ना। अपने को बेटा क्या चाहिए? एफ वन चाहिए। एक काम करते हैं, इसको एक्सपेंड करते हैं। N F one plus two F one is equals to दो सौ साठ। बेटा एन एफ वन की वैल्यू दो सौ बीस है, चिपका दिया। यहां से बेटा टू एफ वन कितना हो जाएगा? दो सौ साठ माइनस दो सौ बीस कितना हो गया? चालीस। एफ वन की वैल्यू कितनी हो गई? बीस हर्ट्ज। क्लियर? क्लियर? अब देखो यहां एक बात और आएगी बच्चा, क्या आएगी? अच्छा ये दोनों क्लोजेस्ट हार्मोनिक हैं, दो सौ बीस और दो सौ साठ, ये दोनों क्लोजेस्ट हार्मोनिक है। जरा इनका रेशियो देख लेते हैं, है ना। एक और मेथड देखो, मेंटोस मेथड कह सकते हो। चलो दो सौ बीस दो सौ साठ, अगर मैं रेशियो देखूं, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू वन जा टू, इलेवन इज टू थर्टीन, यानी ये इलेवेंथ हार्मोनिक हो गया, ये थर्टींथ हार्मोनिक। भाई one is to three is to five is to seven is to nine is to eleven is to thirteen, मैंने दोनों का रेशियो देख लिया। ग्यारहवें के बाद कौन सा हार्मोनिक आना चाहिए? तेरहवां आना चाहिए, आया भी है। इनका रेशियो क्या है? Eleven is to thirteen, one is to three is to five is to seven is to nine is to eleven is to thirteen, ग्यारह इज टू तेरह, यानी ये इलेवेंथ हार्मोनिक है, ये थर्टींथ हार्मोनिक है। अगर ये इलेवेंथ हार्मोनिक है तो eleven F one is equals to दो सौ बीस, F one is equals to eleven to twenty two, बीस हर्ट्ज। क्लियर? एक बीस और दो सौ साठ बगल बगल की है, मैंने दो सौ बीस इज टू दो सौ साठ, जीरो से भाई बोला है नेक्स्ट है, नेक्स्ट है तो रेशियो एक के बाद एक कुछ आना चाहिए। वन इज टू थ्री हो सकता है, थ्री इज टू फाइव हो सकता है, फाइव इज टू सेवन हो सकता है, सेवन इज टू नाइन हो सकता है, nine is to eleven, eleven is to thirteen, thirteen is to fourteen, ऐसे ही कुछ रेशियो आएगा क्योंकि अगल बगल है, बोल रखा है नियरेस्ट, नियरेस्ट। तो ये क्या हो गया? Two in two two eleven is to thirteen, इसका मतलब ये इलेवेंथ हार्मोनिक है, तेरह हार्मोनिक, और इलेवेंथ हार्मोनिक है यानी eleven F one is equal to दो सौ बीस, तो एफ वन कितना हो गया? ट्वेंटी। क्लियर?